इस वक्त हमारे साथ बातचीत के लिए उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और बीजेपी सांसद तीरथ सिंह रावत जी मौजूद हैं। सर, भर्ती घोटाले को लेकर लगातार उत्तराखंड में कांग्रेस पार्टी सरकार को घेरने में जुटी हुई है। प्रीतम सिंह कह रहे हैं कि सही से जांच सरकार ने नहीं कराया है, इसके साथ ही युवाओं के रोजगार के लिए सरकार वहां पर क्या कर रही है।
पहली बात तो मैं ये कहूँ कि कांग्रेस को अपने गिरेबान में झांक कर देखना चाहिए, अपना पुराना कार्यकाल को याद करना चाहिए कि उन्होंने नौजवानों के साथ किस तरह धोखा किया था, कितने रोजगार दिए थे। भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने अस्थायी रोजगार देने का काम किया। मैं जब मुख्यमंत्री था तो बाईस हजार की नियुक्तियां मैंने ही एक निकाली थी। साथ में उसके तत्काल बाद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी ने उसको पूरा करने का काम आगे किया, बढ़ाया है। दुर्भाग्य से कुछ इस प्रकार की जो घटनाएं घटित हुई हैं जिसके बारे में कह रहे हैं, तो उसके लिए एस I T की जांच बिठाई है। वो जांच अब वो एजेंसी अपना जांच कर, का काम पूरा कर रही है, लेकिन साथ ही जिन लोगों ने ये काम किया और पकड़ में आए तो उन पे कार्रवाई भी हुई हैं और हो रही हैं। रोजगार की जहां तक बात करें तो हमने तत्काल मुख्यमंत्री ने फिर लोक सेवा आयोग से उन भर्तियों कराने के लिए कहा है और जिसकी प्रक्रिया शुरू हुई।
लेकिन ये आरोप लगाया जा रहा है कांग्रेस पार्टी की तरफ से, चूंकि बड़े लोगों का नाम इन घोटालों में सामने आया, इसी वजह से सरकार सही से जांच नहीं करवा रही है और चूंकि कांग्रेस पार्टी लगातार सी बी आई जांच की भी मांग कर रही थी इन घोटालों को लेकर।
देखिए, अभी एस I T की जांच हो रही है, वो प्राथमिक जांच तो हो, लेकिन यदि लगेगा आवश्यकता पड़ेगी तो दूसरी एजेंसी से भी बात होगा। लेकिन हम कह रहे हैं अभी एस I T की जांच है, वो अपना काम कर रही है, तो कोई भाग नहीं रहा है। हाँ, इतना जरूर है कि जो भी अधिकारी दोषी पाया जा रहा है उस पर कार्रवाई हो रही है। लेकिन मेरा कहना है कि अधिकारी अच्छे भी हैं बुरे भी हैं, तो उसी तरह जनप्रतिनिधि बात आपने की तो वो अच्छे भी हैं बुरे भी हैं, लेकिन जो बुरे हैं उनको सोचना चाहिए एक बार। और कोई भी हो, अधिकारी हो चाहे वो जनप्रतिनिधि हो, यदि गड़बड़ है तो बचना नहीं चाहिए, उस पर उसी तरह की कार्रवाई भी होनी चाहिए।
इससे हटकर एक सवाल है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड की पहल उत्तराखंड ने की थी, अब बाकी राज्य भी इस पर काम कर रही है, लेकिन उत्तराखंड में मुस्लिम समुदाय का समर्थन भी जो है वो मिलने लगा है, इसे किस तरह से आप देख रहे हैं?
यूनिफॉर्म सिविल कोड आज राज्य ने पहल की तो अन्य राज्यों में भी शुरू हुआ, और एक कानून बने, एक नियम बने, ये होना जरूरी है। और उसके लिए अपना सारे समुदायों ने बढ़ चढ़ करके भाग लिया। इवन मुसलमान समुदाय ने भी इस पे सहमति जताई है, बहुत सारे संगठनों ने।
लोगों ने। तो ये अच्छी बात, एक अच्छी पहल है
एक और आखिरी सवाल है कि पलायन उत्तराखंड का एक बड़ा मुद्दा है। चुनाव आयोग ने जो रिपोर्ट पेश की है उसमें भी साफ तौर पर यह देखा जा रहा है। किस तरह से आने वाले दिनों में उत्तराखंड में पलायन को सरकार रोकेगी?
कि राज्य बनने के बाद बड़ा तेजी से पलायन हुआ है, लेकिन वो पलायन हुआ तो अपने ही राज्य में हुआ है। पहाड़ का आदमी देहरादून आ गया, हल्द्वानी आ गया, काशीपुर आ गया, हरिद्वार आ गया, इतना है। मेरा ये कहना है कि उन लोगों को अच्छी शिक्षा, बच्चों को स्वास्थ्य की सुविधा है, साथ में रोजगार, और रोजगार यदि वहीं मिलता है तो फिर पलायन कम होगा। बच्चा लिखता है, पढ़ता है, उसको रोजगार के लिए बाहर निकलना ही होगा, निकलता है। लेकिन मैं कहूँ कि ठहरा हुआ है तो उसके लिए आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी का हम लोग धन्यवाद करना चाहेंगे। उन्होंने जिस तरह का एक विकास का मॉडल वहाँ दिया है, चार धाम, सड़कों का जाल, ट्रेन का पहुंचना, ये जो हो रहा तेजी से, तो उससे आने वाले समय में जहां बड़े बड़े हैवी वाहन नहीं जाया करते थे, तो आने वाले समय में ट्रेनों में बड़े बड़े हैवी वाहन जब चलेंगे तो उद्योगपति अपनी हैवी मशीनें भी लेके जाएगा। अभी तक ये नहीं होता था, चढ़ नहीं पाते थे बड़े बड़े। तो जब वो जाएगा तो निश्चित है कि छोटा उद्यम खुलेंगे तो रोजगार के भी साधन उपलब्ध होंगे, तो पलायन भी रुकेगा। साथ में कृषि की तरफ हमको ध्यान देना होगा, स्वरोजगार की ओर आगे बढ़ना होगा। होम स्टे पर्यटन के क्षेत्र में वहाँ एक बहुत बड़ा स्कोप है, उसको लेकर के भी नौजवानों में जागृति आई है। तो ये जब होगा तो निश्चित है पलायन रुकेगा। हाँ, ये सत्य है कि पलायन हुआ है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन साथ साथ लोग रिवर्स पलायन भी अब कर रहे हैं।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। कैमरा पर्सन राहुल के साथ स्वाति पाठक, Bharat Samachar, दिल्ली।